Welcome to all of you in a class of history with Raghavendra Rajput. इतिहास के चुनिंदा प्रश्नों को हमने लिया है। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। बिना आपका समय बर्बाद किए हुए शुरुआत करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का जो प्रथम चरण है वो इस वीडियो में बताएंगे, अगला चरण अगले वीडियो में बताएंगे। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन तीन प्रकार के थे, उदारवादी, उग्रवादी और गांधीवादी। उदारवादी आंदोलन अट्ठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ पाँच तक चले, ठीक है। ये उन्नीस हज़ार नौ सौ पाँच हो गया, ये उन्नीस सौ पाँच रखिए, ठीक है, ये नौ ना पढ़ा जाए। और उग्रवादी उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ उन्नीस तक और गांधीवादी उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। गांधीवादी आंदोलन में महात्मा गांधी नेतृत्व करता थे। उदारवादी आंदोलन का उद्देश्य था सुधार का उद्देश्य और उग्रवादी का स्वराज्य का उद्देश्य था। उदारवादियों में, उदारवादी आंदोलनों में किस तरीके से आंदोलन होते, अनुरोध पत्र दिए जाते थे और प्रतिवेदन दिए जाते थे। इसके प्रमुख नेता कौन थे? फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी, दादाभाई नौरोजी और गोपाल कृष्ण गोखले। और उग्रवादी, इनमें आक्रामक संघर्ष हुआ और जो विदेशी चीज़ें थीं उनका बहिष्कार हुआ। प्रमुख नेता कौन से थे? बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय, अरविंद घोष। या इस तरीके से कह लीजिए बाल गंगाधर सॉरी अरविंद घोष, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, बाल लाल पाल कह लीजिए इनको। <clears throat> नेक्स्ट है चौथा चरण। तीन चरण हमने ऊपर बताए हैं आपको, उदारवादी, उग्रवादी, गांधीवादी। चौथा ये रहा क्रांतिकारी चरण। इसमें भगत सिंह, रामप्रसाद बिस्मिल और चंद्रशेखर आज़ाद थे। कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन, ये प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? प्रथम अधिवेशन जो हुआ था अठारह सौ पचासी में और दूसरा अधिवेशन है कोलकाता। अध्यक्षता दादाभाई नौरोजी, सदस्य चार सौ चौंतीस सदस्य थे इसमें, ठीक है। उदार विचारों की राजनीति में उग्रवादियों को राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी गई। जो राजनीतिक <clears throat> उग्रवाद जो उग्रवादी थे, उदारवादी जो विचारधारा के, उनको भिक्षावृत्ति, राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी गई। इसी चरण में बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्नल के द्वारा उन्नीस सौ पाँच में कर दिया गया। बंगाल विभाजन, दो क्वेश्चन यहाँ पर होते हैं। बंगाल विभाजन कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच में। किसके समय में हुआ था? कर्जन के समय में। वायसराय कौन था? कर्जन। घोषणा कब हुई? बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को। प्रभावी कब हुआ? सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को। बंग भंग आंदोलन इसी के खिलाफ में हुआ था और सोलह अक्टूबर को शोक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा।
रविंद्रनाथ टैगोर का सुझाव राखी दिवस और हिंदू मुस्लिम एकता, इन्होंने इनके सुझाव पर राखी दिवस हुआ और हिंदू मुस्लिम एकता का ये प्रतीक था। नेक्स्ट है विभाजन रद्द। 1911 में हॉर्डिंग द्वितीय के समय में दिल्ली दरबार हुआ और दिल्ली दरबार में इस विभाजन को रद्द किया गया। बंगाल विभाजन का कारण क्या था? प्रशासनिक कठिनाई पर वास्तविक कारण राष्ट्रवाद को कमजोर करना और फूट डालो राज्य करो की नीति अपनाना अपनाना। ठीक है, अगला है बंगाल विभाजन के विरोध में 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन चलाया गया। इस आंदोलन में विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया था। सो स्वदेशी आंदोलन कब चलाया गया? 7 अगस्त 1905 को। इसी क्रम में अमार सोनार बांग्ला रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखा गया। क्या लिखा गया? अमार अमार सोनार बांग्ला के लेखक कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। मुस्लिम लीग का गठन हुआ 1906 में। मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ? 1906 में। और कांग्रेस का विभाजन 1907 में सूरत अधिवेशन में हुआ। कांग्रेस का विभाजन किस किस में हुआ था? कांग्रेस का विभाजन सूरत अधिवेशन में 1907 में जो हुआ था उसमें दो दल बन गए थे, गरम दल और नरम दल। गरम दल के नेता कौन थे? लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, और इसके प्रमुख नेता थे मोतीलाल नेहरू। ये मुख्य नेता थे इस इन दलों के। इसके बाद में बाल गंगाधर तिलक ने अट्ठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गणपति उत्सव और अट्ठारह सौ पचानवे ईस्वी में शिवाजी महोत्सव शुरू किया। ये कहाँ किया था? मुंबई में। बाल गंगाधर तिलक की पत्रिकाएं देखिए, इसमें पत्रिका मराठा और केसरी ये पत्रिका है और गीता रहस्य इनकी पुस्तक है बाल गंगाधर तिलक की। चिरौल, चिरौल ने इनको क्या कहा? भारतीय शांति का जनक। शांति का जनक नहीं, यहाँ होना चाहिए अशांति, भारतीय अशांति का जनक कहा है, शांति का जनक नहीं, यहाँ आ बढ़ा लिया जाए, शांति गलत टाइपिंग है। नेक्स्ट है अट्ठारह सौ सत्तानवे में पहली घटना घटी। कौन सी घटना घटी? दो महाराष्ट्र, दो भाई जो महाराष्ट्र में थे के पुणे में, महाराष्ट्र के पुणे में दो सगे भाई थे। एक लोगों का नाम था दामोदर चापेकर और दूसरे बालकृष्ण चापेकर। इन्होंने अंग्रेज कमिश्नर रैंड एस्ट, रैंड और एरेस्ट जो दो अलग अलग हैं, दोनों की हत्या कर दी। इस घटना को काफ़ी प्रचारित किया गया। खासकर तिलक ने अपने पत्रिका केसरी में, बाल गंगाधर तिलक की जो पत्रिका थी केसरी, उन्होंने अपनी पत्रिका में लिखा था कि जिस प्रकार शिवाजी ने अफजल को हत्या की थी, उसी प्रकार आज दोनों भाइयों ने ब्रिटिश अधिकारियों की हत्या कर दी। और इस घटना के जो उन्नीस सौ सत्तानवे में पहली घटना हुई थी, इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम हुआ कि क्रांतिकारी तत्वों को बढ़ावा मिला। जो क्रांतिकारी लोग थे उनके हौसले बुलंद हुए। अभिनव भारत एक गुप्त सभा का गठन 1904 में हुआ। ये किया था बी डी सावरकर जी ने। 1960 में रविंद्र, ये 1960 नहीं 1907 है, में रविंद्र घोष एवं भूपेंद्र दत्त ने एक संस्था अनुशीलन समिति का गठन किया था। किसका? अनुशीलन समिति का गठन किया और इन्होंने नारा दिया था खून के बदले खून। करजन वायसी वाइली की हत्या, और करजन वाइली की हत्या 1909 में मदन लाल ढींगरा के द्वारा लंदन में की गई थी। नेक्स्ट है mother of Indian revolution madam Bhikaji Cama, इन्होंने 1960 में स्टुटगार्ट जर्मनी में भाषण देते वक्त भारतीय तिरंगा फहराया था। किसने? Mother of Indian revolution madam, ये मैडम भीकाजी है, इनको कहा जाता है मदर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन। और मैडम भीकाजी कामा इन्होंने 1960, फिर 1960 हो गया, 1907 है ये, में स्टुटगार्ट में जर्मनी में भाषण देते वक्त भारतीय तिरंगा फहराया था जर्मनी में। गदर पार्टी का गठन 1 नवंबर 1913 को अमेरिका में सैन फ्रांसिस्को में लाला हरदयाल के द्वारा किया गया था गदर पार्टी का गठन। और गदर पार्टी का गठन लाला हरदयाल के द्वारा किया गया, लेकिन अध्यक्ष इसके कौन थे? सोहन सिंह। अगली घटना है बहुत इंपॉर्टेंट घटना, स्टार बनाकर इसको नोट किया जाए, कामगाटा मारू की घटना। इस घटना में क्या हुआ था, 1914 में ये घटना घटित हुई। जापानी जहाज लेकर के जा रहे थे गुरदत्त सिंह और उन्होंने किराए पर लिया था ये जापान से, और वहाँ कहाँ जा रहे थे? हांगकांग से कनाडा जा रहे थे। कहाँ? हांगकांग से कनाडा जा रहे थे और 336 यात्री उसमें सवार थे। जब वो कनाडा पहुँचे तो वहाँ की सरकार ने ये कहकर प्रवेश की अनुमति नहीं दी कि भारतीय जहाज़ है, और वहाँ से वापस लौटने पर विवश किया गया। ये दिवस की जगह विवश पढ़ लीजिए। इसी क्रम में ब्रिटिश सरकार ने घोषणा कर दी कि जहाज़ को सीधा भारत लाया जाए। नतीजा क्या हुआ कि जहाज़ में सीधे भारत के बजाय बं-, बंदर भारत, भारत के जो है सीधे भारत जो है कहाँ लाया गया, बंदर भारत लाया गया। और परिणाम में जो यात्री थे उन यात्रियों और ब्रिटिश सेना के बीच लड़ाई हो जाती है और इसमें क्या होता है, बहुत से यात्री मारे जाते हैं। नेक्स्ट है 1916 का लखनऊ अधिवेशन, मोस्ट इम्पॉर्टेंट अधिवेशन है 1916 का, क्योंकि इसमें इसका अध्यक्ष, इसके अध्यक्षता किसने की थी, अंबिका चरण मजमूदार ने। और यहाँ पर गरम दल और नरम दल का विलय हुआ था, साथ ही साथ कांग्रेस और मुस्लिम लीग भी मिलन हो गया था उनका। और 1918 में मुस्लिम लीग फिर पुनः अलग हो गए। होम रूल आंदोलन 1916 में, होम रूल की बात करेंगे 1916 में। होम रूल एक आयरलैंड का शब्द है जिसका अर्थ है घरेलू शासन। इसके प्रचार के लिए साप्ताहिक पत्रिका कॉमनवेल्थ, दैनिक पत्रिका न्यू इंडिया का सहारा लिया गया था। रोलेट एक्ट ये 1919 में आया, इसी को काला कानून कहा गया, इसी को बिना अपील बिना दलील बिना वकील कानून कहा गया, ठीक है।
क्रांतिकारी प्रभाव को समाप्त करने के लिए 1919 में एक कानून बनाया गया जिसे काला कानून कहा गया। बिना इसे बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील कानून कहा गया। इसमें सीधा सीधा क्रांतिकारियों को पकड़कर बिना मुकदमा चलाए उनको सज़ा दे दी जाती थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था। इसमें क्या था, पंजाब के जो स्थानीय नेता थे सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, इनको गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया था। जब इनको जेल में डाल दिया गया तो इसके विरोध में अमृतसर के जलियांवाले बाग में कुछ लोग इकट्ठे हुए और जनरल डायर को जब पता चला कि जलियांवाले बाग में सभा हो रही है तो वहाँ उसने गोली चलाने का आदेश दे दिया। बड़ी संख्या में 1800 भारतीय मारे गए थे और इसके बाद रिपोर्ट जारी किया गया तो इसमें दो सौ, तीन सौ उन्यासी लोग मारे जाने की सूचना दी गई। बाकी लोगों को उन्होंने छुपा दिया है, गुमराह कर दिया, गलत रिपोर्ट दी गई है। और उसकी जांच के लिए क्या किया गया, दो कमेटियों का गठन किया गया। एक ब्रिटिश ने कमेटी गठन की थी, एक कांग्रेस ने गठन की थी कमेटी। हंसराज ब्रिटिश सरकार का सरकारी गवाह बन गया और इसके कारण ब्रिटिश जो हैं वो दोषमुक्त हो गए। इसको लोभ लालच देकर के सरकारी गवाह बना दिया, क्योंकि जब भी हारता है व्यक्ति अपने से हारता है। हमारे यहाँ अपने गद्दार भी थे काफ़ी लोग। हंटर कमेटी अक्टूबर 1919 की बात है, इसमें पांच अंग्रेज अधिकारी और तीन भारतीयों को शामिल किया गया था। तीन भारतीय चिमनलाल सीतलवाड़ और दूसरे थे साहिबजादे सुल्तान अहमद और जगत नारायण। तो ये थी हंटर कमेटी। इसके बाद में तहकीकात कमेटी 1919 में कांग्रेस द्वारा ये गठित की गई थी। इसमें अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे और सदस्य महात्मा गांधी और मोतीलाल नेहरू थे। परिणाम क्या हुआ? परिणाम ये हुआ कि रिपोर्ट को अनसुना कर दिया गया। रिपोर्ट को अनसुना कर दिया गया जो इन्होंने रिपोर्ट दी थी। विरोध में गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई और 1920 में जनरल डायर को लंदन में जाकर ऊधम सिंह ने हत्या कर दी इसकी। यहाँ तक का हमने जो चरण है वो आपको बताया। इसके बाद में जो आंदोलन है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इसका अगला चरण जो है हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।